इकसठ कब लागू किया गया? बताइए। दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ कब लागू किया गया? दोस्तों ये अधिनियम है, ये एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को लागू किया गया था। एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को यह लागू किया गया था। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की किस धारा में दहेज की परिभाषा दी गई है? बताइए। दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की किस धारा में दहेज की परिभाषा दी गई है? तो दोस्तों दहेज की जो परिभाषा है ये धारा दो के अंदर दी गई है, ठीक है, धारा दो में दहेज की परिभाषा दी गई है। दोस्तों धारा एक में इस अधिनियम का विस्तार संपूर्ण भारत में होगा और धारा दो में दोस्तों दहेज की परिभाषा दी गई है, ठीक है। तो यहां पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, यानी कि 103 नंबर प्रश्न है। देखिए दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की किस धारा में दहेज मांगने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है? दोस्तों दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में दस धाराएं हैं। कितनी धाराएं हैं? दस धाराएं, धारा एक से लेकर धारा दस तक, जिसमें धारा एक में दोस्तों इस अधिनियम का विस्तार संपूर्ण भारत में होगा और धारा दो में दहेज की परिभाषा दी गई है। धारा तीन में दहेज देने और लेने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें धारा चार। दोस्तों धारा तीन में क्या है? दहेज देने व लेने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है और धारा चार में दहेज मांगने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है। दोस्तों दहेज मांगने के लिए कम से कम छह माह है और अधिकतम दो वर्ष का कारावास की सजा और दस हजार रुपये तक का जुर्माना हो सकता है। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा चार। आगे देखिए, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की किस धारा में दहेज देने या लेने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है? तो दहेज लेने या देने के लिए दंड का जो प्रावधान किया गया है ये दोस्तों मैंने भी आपको बताया था, धारा तीन में ये बात कही गई है, जिसके दुष्प्रेरण के कारण दोस्तों कम से कम पाँच वर्ष का कारावास और साथ में पंद्रह हजार रुपये और दहेज के मूल्य की रकम हो तो दोस्तों ये सजा दी जा सकती है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 105 नंबर का प्रश्न है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के अनुसार जो कोई व्यक्ति दहेज लेता है या देता है अथवा लेने या देने का दुष्प्रेरण करता है तो उस व्यक्ति को कम से कम कितने साल की सजा दी जा सकती है? तो उस व्यक्ति को कम से कम कितने साल की सजा दी जा सकती है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पाँच वर्ष और पंद्रह हजार रुपए तक की सजा दी जा सकती है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 106 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों दहेज प्रतिषेध अधिनियम, ठीक है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ में दहेज प्रतिवेद प्रतिषेध अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किस धारा में किया गया है, बताइए दोस्तों। दहेज प्रतिवेद अधिकारी की जो नियुक्ति है वो दोस्तों किस धारा के तहत उसकी नियुक्ति की गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें धारा आठ बी में, धारा आठ बी में दोस्तों दहेज प्रतिवेद अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है, ठीक है, याद रखना, दहेज प्रतिषेध अधिकारी की नियुक्ति धारा आठ बी के अंदर, ठीक है, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 107 नंबर का प्रश्न है, दहेज हस्त दहेज का हस्तांतरण दहेज प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में किया गया है? दहेज का हस्तांतरण दहेज प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है धारा छह में। तो तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा धारा छह में, ठीक है। 108 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, निम्न में से कौन सा कानून महिलाओं से संबंधित नहीं है? तो कौन सा कानून है वो महिलाओं से संबंधित नहीं है, वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए दोस्तों यहाँ पर नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 2005, नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम 2005, ये दोस्तों महिलाओं के लिए ये कानून नहीं है, ठीक है। बाकी इसमें घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005, स्त्रियों एवं कन्याओं का अनैतिक व्यापार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, ये तीनों महिलाओं से संबंधित है, लेकिन पहला महिलाओं से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, दहेज प्रतिषेध अधिनियम की धारा चार के अनुसार दहेज मांगने के दंड का प्रावधान कितना किया गया है? तो दोस्तों दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ की धारा चार के अनुसार दहेज मांगने के लिए दंड का प्रावधान कितना किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए कम से कम छह माह है वह अधिकतम दो वर्ष का कारावास का प्रावधान इसमें किया गया है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 110 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, दहेज प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में विज्ञापन की पाबंदी का प्रावधान किया गया है?
बताइए। दहेज प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में विज्ञापन की पाबंदी का प्रावधान किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों धारा चार ए। धारा चार ए में दोस्तों विज्ञापन की पाबंदी का प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें देखिए 111 नंबर का प्रश्न है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में घटना के एक वर्ष के भीतर शिकायत करने का प्रावधान किया गया है? दोस्तों मैंने भी आपको बताया था धारा आठ बी, इसमें दहेज प्रतिषेध अधिकारी की नियुक्ति की बात कही गई है और धारा आठ ए में घटना के एक वर्ष के भीतर शिकायत करना, ये दोस्तों धारा आठ ए में आता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए 112 नंबर का प्रश्न है, यदि किसी स्त्री द्वारा उसका स्त्री धन वापस मांगा जाता है और देने से मना कर दिया जाए तो यह प्रावधान भारतीय दंड संहिता की किस धारा के तहत दर्ज किया जाता है? यदि किसी स्त्री द्वारा उसका स्त्री धन वापस मांगा जाता है और देने से मना कर दिया जाए तो यह प्रावधान भारतीय दंड संहिता की किस धारा के तहत दर्ज किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है धारा 406 में। धारा 406 में यह प्रावधान किया गया है, याद रखना, ठीक है। यानी कि आपराधिक न्याय न्यास भंग, ठीक है। यानी कि यदि किसी स्त्री द्वारा उसका स्त्रीधन वापस मांगा जाता है और देने से मना कर दिया जाए तो तीन वर्ष तक की सजा और जुर्माने का प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 113 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम है। महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वह है दोस्तों अपना इसमें उन्नीस सौ छियासी। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी, याद रखना, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 114 नंबर का प्रश्न है, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में महिलाओं का अशिष्ट रूपण करने वाले विज्ञापनों का प्रतिषेध किया गया है? महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में महिलाओं का अशिष्ट रूपण करने वाले विज्ञापनों का प्रतिषेध किया गया है? तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है दोस्तों इसमें धारा तीन में, ठीक है, धारा तीन में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, धारा तीन में दोस्तों महिलाओं का अशिष्ट रूपण करने वाले विज्ञापनों का प्रतिषेध की बात कही गई है, ठीक है। यहाँ पर इसमें राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में इस अधिनियम के अधीन के अपराधों का संज्ञेय और जमानतनीय होना बताया गया है? बताइए। महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की बात चल रही है यहाँ पर, तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है कौन सा? वो है दोस्तों धारा आठ। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में भी दस धाराएं हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। आगे देखिए 116 नंबर का प्रश्न है, महिलाओं का अशिष्ट रूपण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की किस धारा में सजा का प्रावधान किया गया है? तो सजा का जो प्रावधान है वो दोस्तों धारा छः में किया गया है, ठीक है, धारा छः में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम में प्रवेश तलाशी और जाब्ती का अधिकार का प्रावधान किस धारा में किया गया है? महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम में प्रवेश तलाशी और जाब्ती का अधिकार का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा? तो वो है धारा पाँच में। यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा पाँच में, ठीक है। आगे देखिए 118 नंबर का प्रश्न है, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में अशिष्ट रूपण करने वाली पुस्तकों के प्रकाशन व डाक से भेजने का प्रतिषेध किया गया है? महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में अशिष्ट रूपण करने वाली पुस्तकों के प्रकाशन व डाक से भेजने का प्रतिषेध किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा? तो वो है धारा चार। तो यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा चार, यानी कि अशिष्ट रूपण करने वाली पुस्तकों का प्रकाशन व डाक से भेजना, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें 119 नंबर का प्रश्न है, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में परिभाषाएं उल्लेखित है? तो किस धारा में परिभाषाएं उल्लेखित है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा धारा दो में। दोस्तों महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की जो परिभाषा है वो धारा दो में दी गई है, तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें 120 नंबर का प्रश्न है, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में कंपनियों द्वारा अपराध किए जाने पर उत्तरदायी व्यक्ति व कंपनी को दोषी मानने का प्रावधान किया गया है?
महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम की किस धारा में कंपनियों द्वारा अपराध किए जाने पर उत्तरदायी व्यक्ति व कंपनी को दोषी मानने का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा सात। तो यहाँ पर दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा सात। ठीक है, आगे देखिए 121 नंबर का प्रश्न है, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की धारा तीन व चार का उल्लंघन करने पर प्रथम बार अपराध करने पर कितनी सजा का प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों प्रथम बार अपराध करने पर जो सजा का जो प्रावधान है वो दोस्तों दो वर्ष तक का कारावास और दो हजार रुपये जुर्माने का प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 122 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम के अपराधों की शिकायत किसी भी व्यक्ति द्वारा किन स्थानों पर की जा सकती है? बताइए। महिलाओं का अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम के अपराधों की शिकायत किसी भी व्यक्ति द्वारा किन स्थानों पर की जा सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नज़दीकी पुलिस स्टेशन, जिला न्यायालय, उपनिदेशक महिला एवं बाल विकास। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा इन सभी स्थानों पर ये शिकायत है वो की जा सकती है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 123 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, सती प्रथा के निवारण हेतु संसद द्वारा कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम पारित किया गया। सती प्रथा के निवारण हेतु संसद द्वारा कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम पारित किया गया। तो दोस्तों ये कब पारित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सन उन्नीस सौ सत्तासी में ये अधिनियम है ये पारित किया गया। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना सन उन्नीस सौ सत्तासी में। ठीक है दोस्तों, ये प्रश्न है ये धाराओं से संबंधित है अधिकतर प्रश्न, और ये आपको प्रश्न सारे देखने पड़ेंगे तभी आपके माइंड में थोड़ा बहुत सेट हो पाएगा। ठीक है, और देखने से और सुनने से दोस्तों ज़्यादा याद होता है, तो ध्यान से सुनना है आपको। ठीक है, यहाँ पे ये सती प्रथा का जो टॉपिक है ये सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तासी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चार नंबर ऑप्शन सही। वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए इसमें सती निवारण अधिनियम की कौन सी धारा में सती की यह परिभाषा दी गई है? मृतक पति की विधवा को मृतक पति या रिश्तेदार के शव के साथ जीवित जलाना या गाड़ना। बताइए दोस्तों, सती प्रथा को रोकने और स्त्रियों की सुरक्षा के लिए सन उन्नीस सौ सत्तासी में राजस्थान सरकार ने सती प्रथा अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी लागू किया गया था। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। और यहाँ पर देखिए, मृतक पति की विधवा को मृतक पति या रिश्तेदार के शव के साथ जीवित जलाना या गाड़ना, ये कौन सी धारा के तहत है, अपराध है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धारा दो में ये प्रावधान है। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए 125 नंबर का प्रश्न है, राजस्थान में सर्वप्रथम किस रियासत में सती प्रथा पर रोक लगाई गई? राजस्थान में सर्वप्रथम किस रियासत में सती प्रथा पर रोक लगाई गई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें बूंदी। बूंदी रियासत में दोस्तों सती प्रथा पर सर्वप्रथम रोक लगाई गई। तो यहाँ पर अपना चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए उन्नीस सौ सत्तासी में रूप कंवर सती प्रकरण के समय राजस्थान के मुख्यमंत्री थे। तो राजस्थान के उस समय मुख्यमंत्री कौन थे? वो थे दोस्तों हरदेव जोशी। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, हरदेव जोशी। नेक्स्ट आगे देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम के अनुसार जो कोई व्यक्ति सती का गौरव बढ़ाने का कार्य करेगा उसके लिए दंड का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो दोस्तों उसके लिए दंड का जो प्रावधान है वो धारा पाँच में किया गया है। ठीक है, यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। जो कोई सती का गौरव बढ़ाने का कार्य करेगा वह एक वर्ष से लेकर सात वर्ष तक के कारावास और पाँच हजार से तीस हजार रुपये तक के जुर्माने से दंडित होगा। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। 128 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम के अनुसार सती होने का प्रयास करने पर दंड का प्रावधान किस धारा में उल्लेखित है? बताइए, सती होने का प्रयास करने पर दंड का प्रावधान है वो किस धारा में उल्लेखित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें धारा तीन में। तो यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा तीन में सती होने का प्रयास करना। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम कब लागू किया गया? कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम है ये कब लागू किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें दोस्तों ये जो लागू किया गया था ये तीन जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को लागू किया गया था। तीन जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को ये लागू किया गया था। इसमें कुल बाईस धाराएँ हैं। ठीक है, एक अधिनियम था दोस्तों सती अधिनियम, सती अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी था। ठीक है, और उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत सरकार ने इसे कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी के नाम से केंद्रीय कानून में शामिल कर लिया। ठीक है, और ये अधिनियम है ये तीन जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को लागू हुआ था और इसमें कुल बाईस धाराएँ हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम में कुल कितनी धाराएँ हैं? अभी बताया मैंने आपको, इसमें कुल बाईस धाराएँ हैं। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की किस धारा में जिला कलेक्टर द्वारा संपत्तियों को जब्त करने का अधिकार का प्रावधान दिया गया है? बताइए।
कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की किस धारा में जिला कलेक्टर द्वारा संपत्तियों को जब्त करने का अधिकार का प्रावधान दिया गया है? तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा आठ में। धारा आठ में ये प्रावधान दिया गया है। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। संपत्तियों को जब्त करने का अधिकार धारा आठ में है। आगे देखिए, इसमें कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम के अनुसार जो कोई व्यक्ति यदि किसी को सती होने के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से दुष्प्रेरित करेगा तो वह व्यक्ति और जुर्माने से दंडित होगा। तो दोस्तों वह व्यक्ति जुर्माने से दंडित होगा तो दोस्तों वह मृत्युदंड और आजीवन कारावास से दंडित होगा। यहाँ पर एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 133 नंबर का प्रश्न है, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की किस धारा में सती की प्रेरण होने का प्रावधान किया गया है? बताइए दोस्तों। कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की किस धारा में सती की दुष्प्रेरण होने का जो प्रावधान किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये दुष्प्रेरण कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। दुष्प्रेरण होने का जो प्रावधान किया गया है ये किया गया है दोस्तों धारा चार में। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, यानी कि सती की दुष्प्रेरण धारा चार, ठीक है। आगे देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी में विशेष न्यायालय के गठन का प्रावधान किस धारा में किया गया है? विशेष न्यायालय के गठन का जो प्रावधान है ये किया गया है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा नौ में। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की किस धारा में लोक अभियोजक की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है? कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की किस धारा में लोक अभियोजक की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है? सही उत्तर हो जाएगा इसमें वो है धारा दस में। तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 136 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की धारा पाँच के अनुसार जो कोई व्यक्ति सती का गौरव बढ़ाने का कार्य करेगा उसके लिए कितने वर्ष की सजा का प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें एक वर्ष से सात वर्ष तक का कारावास और पाँच हजार से तीस हजार रुपये तक का जुर्माना। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कमीशन ऑफ सती निवारण अधिनियम की धारा छह में किसका प्रावधान किया गया है? तो किसका प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों धारा छह के अंदर, दोस्तों धारा छह में जिला कलेक्टर को कुछ कार्य रोकने का अधिकार है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। और धारा आठ में दोस्तों जिला कलेक्टर को संपत्तियों को जब्त करने का अधिकार है, ठीक है।
आगे देखिए, इसमें घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में घरेलू हिंसा की परिभाषा किस धारा में दी गई है? दोस्तों, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 लागू किया गया था, ठीक है, और यह अधिनियम है ये 26 अक्टूबर 2006 से लागू हुआ था। इसमें पाँच अध्याय और सैंतीस धाराएँ हैं, ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो यहाँ पे घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में घरेलू हिंसा की परिभाषा किस धारा में दी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों धारा तीन में। दो नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, धारा तीन में घरेलू हिंसा की परिभाषा दी गई है। आगे देखिए, इसमें घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में किस धारा के तहत अभिरक्षा आदेश जारी किया जाता है? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में किस धारा के तहत अभिरक्षा आदेश जारी किया गया है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है धारा 21। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा 21। आगे देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में किस धारा के तहत आर्थिक सहायता का आदेश दिया जाता है? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में किस धारा के तहत आर्थिक सहायता का आदेश दिया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा 20 में। यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा 20 में, ठीक है। आगे देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में किस धारा के तहत संरक्षण आदेश जारी किया जाता है? तो संरक्षण आदेश है ये धारा 18 के अंतर्गत जारी किया जाता है। दो यहाँ पे तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 142 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में किस धारा के तहत संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है? तो संरक्षण अधिकारियों की जो नियुक्ति है ये की जाती है धारा आठ में, ठीक है, धारा आठ में संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। दोस्तों संरक्षण अधिकारी है वो यथासंभव महिलाएँ होंगी, ठीक है, तीन नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए एक नंबर का प्रश्न है, घरेलू हिंसा से घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आता है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, अनुच्छेद 21। आगे देखिए, घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 में कुल कितने अध्याय और धाराएँ हैं? तो दोस्तों अभी बताया था मैंने आपको पांच अध्याय और सैंतीस धाराएँ हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, पांच अध्याय और सैंतीस धाराएँ। आगे देखिए, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 में प्रत्यर्थी प्रत्यक्षी, ठीक है, यहाँ पर देखिए 145 नंबर का प्रश्न है। देखिए घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 में प्रत्यर्थी द्वारा संरक्षण आदेश भंग करने पर सजा के तौर पर नियत है। तो दोस्तों सजा के तौर पर नियत है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है एक साल का कारावास और बीस हजार तक का जुर्माना। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 146 नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम है। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम है, इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें 2005। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 2005। एक सौ सैंतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, घरेलू हिंसा अधिनियम में व्यथित व्यक्ति से कोई भी ऐसी महिला अभिप्रेत है जो, बताइए, घरेलू हिंसा अधिनियम में व्यथित व्यक्ति से कोई भी ऐसी महिला अभिप्रेत है जो, जो दोस्तों ऐसी कोई महिला जो प्रत्यर्थी के साथ घरेलू नातेदारी में हो, बिल्कुल सही है। प्रत्यर्थी द्वारा घरेलू हिंसा के किसी भी कार्य के अधीन होने का अभिकथन करती है, तो ये भी सही है, इसमें दोनों सही है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर, एक और दो दोनों सही है। आगे देखिए, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के तहत प्रतिकर आदेश निम्न में से किस धारा के अनुसार मंजूर किया गया आदेश अभिप्रेत है? घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के तहत प्रतिकर आदेश निम्न में से किस धारा के अनुसार मंजूर किया गया आदेश है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों धारा 22। तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा 22। आगे देखिए, घरेलू हिंसा की धारा 10 में किसका प्रावधान किया गया है? तो किसका प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों इसमें सेवा प्रदाता का प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 प्रत्यर्थी द्वारा संरक्षण आदेश भंग करने पर किस धारा में सजा का प्रावधान है? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 प्रत्यर्थी द्वारा संरक्षण आदेश भंग करने पर किस धारा में सजा का प्रावधान है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा इकतीस में। यहाँ पर तीन नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए एक सौ इक्यावन नंबर का प्रश्न है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा 12 के अंतर्गत कौन आवेदन प्रस्तुत कर सकता है? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा 12 के अंतर्गत कौन आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए व्यथित व्यक्ति, संरक्षण अधिकारी, व्यथित व्यक्ति के निर्मित कोई भी अन्य व्यक्ति। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा इकतीस एक का अपराध होगा। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा इकतीस एक का अपराध होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है संज्ञेय और अजमानतीय। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 कौन सी तारीख से प्रवृत्त हुआ था? घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 कौन सी तारीख से प्रवृत्त हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें 26 अक्टूबर 2006 से। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 26 अक्टूबर 2006 से। आगे देखिए, घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 के अंतर्गत बालक को कैसे परिभाषित किया है? घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 के अंतर्गत बालक को कैसे परिभाषित किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है देखिए 18 वर्ष से कम आयु का व्यक्ति, सौतेला बालक, दत्तक बालक, प्राकृतिक बालक, पोषित बालक। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम की धारा तीन के तहत यौन या लैंगिक दुर्व्यवहार का तात्पर्य क्या है? तो दोस्तों यौन या लैंगिक दुर्व्यवहार का तात्पर्य क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ऐसा करते या आचरण जो नारी की गरिमा और सम्मान का दुरुपयोग करता है। यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, आपराधिक भय और आपराधिक बल किस प्रकार की घरेलू हिंसा में सम्मिलित है? तो दोस्तों ये सम्मिलित है शारीरिक दुर्व्यवहार में, तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। नेक्स्ट है आगे देखिए, पुत्र पैदा नहीं करने और बांझ कहकर उपहास करना या भिखारी की औलाद के नाम से महिला को बुलाना किस प्रकार की घरेलू हिंसा में शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सारी सॉरी मौखिक और भावनात्मक दुर्व्यवहार, मौखिक और भावनात्मक दुर्व्यवहार। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ अट्ठावन नंबर प्रश्न इसमें देखिए, लैंगिक प्रकृति का कोई ऐसा आचरण जिससे महिला की गरिमा का दुरुपयोग, अपमान, तिरस्कार या अतिक्रमण होता है तो क्या कहलाता है? लैंगिक प्रकृति का कोई ऐसा आचरण जिससे महिला की गरिमा का उपयोग, अपमान, तिरस्कार और अतिक्रमण होता है तो क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अपना इसमें कौन सा, तो वो है दोस्तों लैंगिक दुर्व्यवहार। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, लैंगिक दुर्व्यवहार। आगे देखिए 159 नंबर प्रश्न है, इस अधिनियम की धारा सत्ताईस एक के तहत घरेलू हिंसा के संरक्षण की अधिकारिता किसे प्रदत्त की गई है? तो किसे प्रदत्त की गई है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम वर्ग मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट। तो यहाँ पर इसमें एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 160 नंबर का प्रश्न है, घरेलू हिंसा से तात्पर्य है। घरेलू हिंसा से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, देखिए हिंसा प्रताड़ना, ये दोनों है, ये दोस्तों घरेलू हिंसा से तात्पर्य है। तो यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। आगे देखिए घरेलू हिंसा की धारा पाँच के अनुसार पुलिस अधिकारियों, घरेलू हिंसा की धारा पाँच के अनुसार पुलिस अधिकारियों, सेवा प्रदाताओं और मजिस्ट्रेट जिनको घरेलू हिंसा की घटनाओं के बारे में पता चलता है तो वह व्यथित व्यक्ति को किन अधिकारों के बारे में सचेत करेगा? तो किन अधिकारों के बारे में सचेत करेगा? तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए पीड़ित सेवा प्रदाताओं की सहायता ले सकती है, बिल्कुल सही है। पीड़िता संरक्षण अधिकारियों की सेवाएँ ले सकती है, बिल्कुल सही है। तीसरा है इसमें उसे निःशुल्क विधिक सहायता प्राप्त करने का अधिकार है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों में शामिल है, महिलाओं के खिलाफ होने वाले अपराधों में शामिल है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें घरेलू हिंसा, बलात्कार, कार्यस्थल पर छेड़छाड़। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत मजिस्ट्रेट द्वारा प्रथम सुनवाई के कितने दिन में आवेदन के निपटारे का प्रयास किया जाएगा? घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत मजिस्ट्रेट द्वारा प्रथम सुनवाई के कितने दिन में आवेदन के निपटारे का प्रयास किया जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है साठ दिन में। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर साठ दिन में। आगे देखिए इसमें निम्न में से कौन सा कथन घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 के संदर्भ में सत्य है? तो कौन सा इसमें सत्य है? तो देखिए भारत गणराज्य में सॉरी भारत गणराज्य के छप्पनवें वर्ष में उक्त अधिनियम निर्मित हुआ है, बिल्कुल सही है दोस्तों। आगे देखिए इस अधिनियम में महिलाओं के अधिकारों को प्रभावी संरक्षण प्रदान किया जाता है, बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए यह अधिनियम परिवार के भीतर होने वाली किसी भी प्रकार की हिंसा का शिकार महिलाओं के लिए है, बिल्कुल सही है। यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा सभी कथन सत्य है, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। एक सौ पैंसठ नंबर का प्रश्न इसमें देखिए निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो कौन सा युग्म इसमें सुमेलित नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों देखिए धारा 18 संरक्षण आदेश, ठीक है, धारा 22 प्रतिकर आदेश, ठीक है, धारा 20 आर्थिक सहायता, और धारा चार संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। धारा चार है ये संरक्षण अधिकारी को सूचना से संबंधित है। धारा आठ है वो है संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति से संबंधित। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर चार नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए एक सौ छियासठ नंबर का प्रश्न है, ऐसे आर्थिक या वित्तीय संसाधन जिसका व्यथित व्यक्ति हकदार है और उसे वंचित करना और उसके बच्चों के आवश्यकता के लिए अपेक्षित धन साझा गृह की संपत्ति से वंचित करना किस प्रकार किस प्रकार के दुर्व्यवहार के अंतर्गत आता है? तो ये किस प्रकार के दुर्व्यवहार के अंतर्गत आता है? तो ये आता है दोस्तों आर्थिक दुर्व्यवहार के अंतर्गत। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ सड़सठ नंबर प्रश्न इसमें देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम की किस धारा में महिलाओं को साझा गृहस्थी में निवास करने का अधिकार दिया गया है? घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम के किस धारा में महिलाओं को साझा गृहस्थी में निवास करने का अधिकार दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा सत्रह में। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए एक सौ अड़सठ नंबर प्रश्न है, घरेलू हिंसा अधिनियम की किस धारा में कार्यवाहियों का बंद कमरे में किए जाने का प्रावधान किया गया है? घरेलू हिंसा अधिनियम की किस धारा में कार्यवाहियों का बंद कमरे में किए जाने का प्रावधान किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा सोलह में। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम में किस धारा के तहत निवास आवेश का प्रावधान किया गया है? निवास आवेश का प्रावधान किया गया है तो वो है धारा उन्नीस में। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा धारा उन्नीस में। आगे देखिए, घरेलू हिंसा की किस धारा में न्यायालय के आदेश की प्रतियों का निःशुल्क दिए जाने का प्रावधान किया गया है? घरेलू हिंसा की किस धारा में न्यायालय के आदेश की प्रतियों का निःशुल्क दिए जाने का प्रावधान किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है धारा चौबीस। तो यहाँ पर इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर धारा चौबीस। आगे देखिए, घरेलू घरेलू हिंसा में संरक्षण अधिकारी को सूचना देने का प्रावधान किस धारा में किया गया है? घरेलू हिंसा में संरक्षण अधिकारी को सूचना देने का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धारा चार में। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, घरेलू हिंसा की धारा नौ के अनुसार संरक्षण अधिकारियों के कर्तव्य और कर्तव्य कौन से हैं? घरेलू हिंसा के घरेलू हिंसा की धारा नौ के अनुसार संरक्षण अधिकारियों के कर्तव्य और कर्तव्य कौन से हैं? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, वह मजिस्ट्रेट के कार्यों में सहायता करे, बिल्कुल सही है। व्यथित व्यक्ति को निःशुल्क विधिक सहायता मिलना सुनिश्चित करे, बिल्कुल सही है। व्यथित व्यक्ति का चिकित्सकीय परीक्षण करवाएं, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, इसमें कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013 कब प्रभाव में आया? तो दोस्तों ये कब प्रभाव में आया? तो ये आया 9 दिसंबर 2013 को। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, 9 दिसंबर 2013 को। आगे देखिए, महिलाओं का कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? महिलाओं का कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो दोस्तों ये लागू हुआ कौन से वर्ष? इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये लागू हुआ था दोस्तों 2013 में, ठीक है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013, ठीक है। आगे देखिए, इसमें महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013 में नियोजक या जिला अधिकारी द्वारा समिति की रिपोर्ट प्राप्त होने पर प्रार्थी पर कितने दिनों के भीतर कार्यवाही करनी होगी? तो कितने दिनों के भीतर कार्यवाही करनी होगी? तो दोस्तों 60 दिन के भीतर है वो कार्यवाही करनी होगी। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 19 जुलाई 2012 को एक प्रस्ताव में बलात्कार शब्द के बजाय किस शब्द की इस्तेमाल की अनुमति दी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों यौन अपराध की। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम की किस धारा में जिला अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों जिला अधिकारी की नियुक्ति का जो प्रावधान है ये धारा पाँच में किया गया है। तो यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, स्थानीय परिवाद समिति का गठन का प्रावधान किस धारा में किया गया है, बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा छह में इसका प्रावधान है वो किया गया है, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल, सॉरी धारा छह में, ठीक है। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 179 नंबर प्रश्न है, किसी स्थान पर जहाँ सदस्यों की संख्या 10 से कम पाई जाती है वहाँ किसका गठन किया जा सकता है? तो वहाँ किसका गठन किया जा सकता है? तो दोस्तों स्थानीय परिवाद समिति का गठन है वो किया जा सकता है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम की धारा चार में किसका गठन किया गया है? तो दोस्तों धारा चार में किसका गठन किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आंतरिक परिवाद समिति का। आंतरिक परिवाद समिति का गठन का प्रावधान किया गया है। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। इसमें जो महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध और प्रतितोष अधिनियम 2013 है, ये 9 दिसंबर 2013 को लागू हुआ था। इसमें कुल 30 धाराएं हैं, ठीक है।
आगे देखिए, स्थानीय परिवाद समिति की संरचना का प्रावधान किस धारा में किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये धारा सात में इसका प्रावधान किया गया है। ठीक है, धारा सात में, तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम में यानी कि अधिनियम 2013 में कुल कितनी धाराएँ हैं? तीस धाराएँ हैं। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। स्थानीय परिवाद समिति के अध्यक्ष के अलावा और कितने सदस्य होते हैं? स्थानीय परिवाद समिति की संरचना का प्रावधान है वो किया गया था, इसमें अध्यक्ष के अलावा कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों अध्यक्ष के अलावा इसमें तीन सदस्य रहते हैं, तो यहाँ पर अपना इसमें दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। आगे देखिए, स्थानीय परिवाद समिति के अध्यक्ष व सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो कितने वर्ष का होता है? यह होता है दोस्तों तीन वर्ष का। यहाँ पर एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम की धारा ग्यारह में किसका प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों किसका प्रावधान किया गया है? तो इसमें परिवाद की जांच का प्रावधान किया गया है। यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम की परिभाषा किस धारा में दी गई है? तो दोस्तों किस धारा में दी गई है? तो ये दी गई है दोस्तों धारा दो में। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, न्यायालय न्यायालय द्वारा अपराध का संज्ञान घरेलू हिंसा के किस धारा में किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों धारा सत्ताईस में। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा धारा सत्ताईस में। आगे देखिए, इस अधिनियम के उपबंधों की पालना नहीं करने के लिए दंड का प्रावधान किस धारा में किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों धारा 26 में। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा धारा 26 में। आगे देखिए, मिथ्या या देवपूर्ण परिवाद और मिथ्या साक्ष्य के लिए दंड का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है धारा चौदह में इसका प्रावधान किया गया है। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महिलाओं की कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम की धारा दस में किसका प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों दस में मध्यस्थता द्वारा सुलह का प्रावधान किया गया है। मध्यस्थता द्वारा सुलह का प्रावधान, एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कोई भी व्यक्ति महिला कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न की घटना तारीख से कितनी अवधि के भीतर लिखित में परिवाद यानी कि शिकायत कर सकती है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है तीन माह के भीतर ये शिकायत कर सकती है। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, इसमें महिलाओं के कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम की धारा तेरह में किसका प्रावधान है? तो दोस्तों किसका प्रावधान है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जांच रिपोर्ट का प्रावधान है। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे देखिए, विशाखा केस उन्नीस सौ सत्तानवे किस राज्य से संबंधित है? ये संबंधित है दोस्तों राजस्थान से संबंधित है ये, ठीक है, विशाखा केस। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, सुप्रीम कोर्ट द्वारा विशाखा दिशा निर्देश कब जारी किए गए थे? ठीक है, सुप्रीम कोर्ट द्वारा विशाखा दिशा निर्देश कब जारी किए गए थे? तो ये उन्नीस सौ सत्तानवे में जारी किए गए थे। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान डायन प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2015 कब लागू हुआ था? तो दोस्तों ये अधिनियम लागू हुआ था 26 जनवरी 2016 को। 26 जनवरी 2016 को ये लागू हुआ था। तो यहाँ पर इसमें दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में सर्वप्रथम डाकन या डायन प्रथा पर रोक किस रियासत ने लगाई थी? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उदयपुर रियासत ने लगाई थी। एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, इसमें डायन प्रताड़ना और डायन वृत्ति निषेध का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों धारा तीन में। यहाँ पर चार नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों राजस्थान डायन प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2015, ठीक है, यह अधिनियम है, इसके अंतर्गत कुल सात धाराएं हैं। ठीक है, यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, धारा तीन। आगे देखिए, इसमें जो कोई डायन वृत्ति का प्रयोग किसी व्यक्ति को हानि या क्षति पहुंचाने के लिए करता है तो उसके लिए दंड का प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, इसका जो प्रावधान है वो धारा पाँच में किया गया है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान में सर्वप्रथम डाकन प्रथा पर रोक कब व किसके समय लगाई गई थी? तो दोस्तों डाकन प्रथा पर रोक है वो अठारह सौ तिरपन में महाराणा स्वरूप सिंह के समय लगाई गई थी। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान डायन प्रथा सॉरी राजस्थान डायन प्रताड़ना निवारण अधिनियम की धारा चार में किसका प्रावधान किया गया है? तो धारा चार में दोस्तों डायन प्रताड़ना के लिए दंड का प्रावधान है वो दोस्तों इसमें किया गया है। ठीक है।